So hey guys, welcome back to another video. और आज की ये जो वीडियो है वो शायद मेरी Charging test के ऊपर लास्ट वीडियो होगी, क्योंकि ऑलरेडी मैंने LG G8X के Charging test के ऊपर काफ़ी सारी वीडियोस बना दी है। अगर आपने उन वीडियोस को मिस कर दिया है तो कोई बात नहीं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप हर एक वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ये जो वीडियो है वो थोड़ा सा खास है, क्योंकि यहाँ पर मैं ये जो Charging test करने वाला हूँ इसमें जो भी बैटरी की ऑप्टिमाइजेशन होती है उसको मैं यहाँ पर ऑफ करके तभी जो Charging test होगी उसको मैं यहाँ पर करने वाला हूं। क्योंकि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था, तो उन्होंने बताया था कि अगर आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए तो यहाँ पर आपको जो ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग का ऑप्शन आता है उसको आप डिसेबल कर दीजिए, तब जाकर जो आपकी चार्जिंग स्पीड है वो बढ़ जाएगी। जबकि पहले मेरी जो चार्जिंग स्पीड होती थी वो दो घंटे आ, कुछ नौ मिनट के अराउंड लगता था। तो यहाँ पर क्या वाकई में इसको ऑफ करने के बाद कुछ इंप्रूवमेंट हो सकता है? फिलहाल यहाँ पर मैं जो चार्जर यूज़ करने वाला हूँ वो LG का 16.2 वाट वाला चार्जर यूज़ करने वाला हूँ इसी LG G8X को चार्ज करने के लिए। और जानेंगे कि क्या ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग को ऑफ करने से क्या कुछ यहाँ पर इफेक्ट पड़ता है कि नहीं, सारा कुछ आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि रिजल्ट बहुत ही शॉकिंग होने वाला है। सच में मैं खुद शॉक में पड़ गया था, तो आगे आपको वीडियो में पता चल जाएगा कि क्या शौक लगा मुझे। तो चलिए गाइज इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम महेश और आप देख रहे हैं गीक माही। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि मैं बहुत ही कमाल कमाल के कंटेंट आपके लिए बहुत ही जल्द लेकर आने वाला हूं। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले इसकी चार्जिंग स्पीड दिखाता हूँ कि ये कितने घंटे में चार्ज हुआ, फिर मैं आपको वर्डिक्ट बताता हूँ कि क्या वाकई में ऐसा कुछ ऑप्शन काम करता भी है कि नहीं। तो गाइज़ ये है यहाँ पर मेरा LG G8X। यहाँ पर आप बैटरी के ऑप्शन में जाकर ऑप्टिमाइज चार्जिंग वाला जो ऑप्शन है उसे आप डिसेबल कर दीजिए, तभी आपको क्लियर आइडिया लग पाएगा कि आपकी चार्जिंग स्पीड बढ़ी है कि नहीं। तो यहाँ पर ये सब कुछ हो गया है। आ, तो ये आप देख सकते हैं कि ये हो गया मेरा चार्जर जो 16.2 आउटपुट को देता है और ये यूरोपियन पिन वाला चार्जर है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने स्टार्ट किया टाइमर को, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो टाइमर है वो स्टार्ट हो चुका है। और अब जाकर देख सकते हैं कि यहाँ पर 22 मिनट बाद कुल मिलाकर इसकी जो बैटरी है वो 21% तक चार्ज हो गई है। और अब देख सकते हैं कि 40 मिनट के बाद इसकी जो बैटरी है वो कुल मिलाकर यहाँ पर 39% चार्ज हो चुकी है। और अगले 20 मिनट के बाद यानी एक घंटे बाद 57% इसकी बैटरी चार्ज हो चुकी है। और अगले एक घंटे 20 मिनट बाद इसकी बैटरी 74% चार्ज हो चुकी है। और अब देखते हैं अगले 20 मिनट बाद, तो अगले 20 मिनट बाद 89%, तो इसकी बैटरी वाकई में बहुत ही स्लो चार्ज हो रही है। और यहाँ पर अगले 20 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि 2 घंटे के मार्क को अचीव करते हुए 97% ये चार्ज हुआ है। और जैसा कि मैं आपको बताऊं तो ये जो चार्ज, ये जो ऑप्टिमाइज्ड बैटरी वाला ऑप्शन था वो पूरी तरीके से फिजूल है। यहाँ पर कोई भी आपको स्पीड देखने को नहीं मिलती है। मुझे तो यहाँ पर कोई भी स्पीड नहीं मिली है। अब देखते हैं कि ये टेस्ट कितने टाइम में ये ख़त्म होता है। तो जैसा कि देख सकते हैं आप कि यहाँ पर आ, मैं इसको चार्ज कर रहा हूँ कर रहा हूँ और मुझे लगा था कि डेढ़ घंटे में ये टेस्ट ख़त्म हो जाएगा, बट नहीं, ऐसा नहीं हुआ। तो कुल मिलाकर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दो घंटे आठ मिनट हो चुके हैं और दो घंटे नौ मिनट भी हो चुके हैं यहाँ पर, और बहुत ही जल्द आप देख पाएंगे कि दो घंटे दस मिनट भी हो जाएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दो घंटे दस मिनट हो चुके हैं और फाइनली अब देख सकते हैं दो घंटे दस मिनट और थर्टी फोर सेकेंड में इसकी बैटरी फुल। तो यहाँ पर आपने वीडियो को देख लिया और अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ऑप्टिमाइज्ड चार्ज वाला ऑप्शन है वो कुछ भी काम यहाँ पर नहीं करता है। आप मुझे यहाँ पर तो आ, मेरे टेस्ट में आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर कोई काम नहीं किया, तो उस वजह से मैं कह सकता हूँ कि मेरे किसी काम का नहीं ये ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग ऑप्शन। तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो Charging test था वो पूरी तरीके से फेल हुआ और कुल मिलाकर जो आपको स्पीड मिलती है वो दो घंटे नौ मिनट के अराउंड लगती है इसको फुल चार्ज करने में। तो I hope आप मेरी बातों को समझ गए हो। आप वीडियो को डिसलाइक करने से पहले एक बार फिर से सोच लीजिए कि यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ आपके डिमांड पर ये वीडियो बनाया हूँ ताकि आपको क्लियर आइडिया लग सके कि क्या ऑप्टिमाइज चार्जिंग ऑफ करने के बाद क्या कुछ आ, करामाती कुछ ऐसा होता है कि नहीं। तो कुछ भी ऐसा करामाती नहीं हुआ। तो चलिए गाइज इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। I hope आप थोड़ा सा डिसअपॉइंट होंगे, बट यहाँ पर क्या करें, मुझे Charging test करना था। ये लास्ट वीडियो था इस LG G8X के चार्जिंग के ऊपर। अगर आपको और कोई वीडियो देखना है LG G8X के ऊपर तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।